हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी का स्वागत है आपके अपनी इस्टूप चानल रॉली स्पॉट गुरु जी में फ्रेंड्स तो सीडियो में हम जीस मैची बात करने वाले हैं वो मैच है सूपर फिफ्टी का मैच जो कि विन्वार्ड आइसलेंड और वेश्टेंज इमर्जिंग टीम के बीच में रात तो ग्यारा बजे ब्लेंड रारा के इस्टेलियांग पर खेला जाएगा वहीं फ्रेंड्स अगर आपने भी दखमाट टेलियांग चैनल जोईन नहीं किया है जहां पस हम आपको काफी कुछ अपडेट कराते रहते हैं अगर आप हमारा टेलियांग चैनल जोईन करना चाहते हैं तो उसका भी लिंक आपको नीचे मिल जाएगा उससे पहले अगर आप इस पीछ का एवरेज स्कोर देखोगी देहाँ पर जोई टिम फर्स्ट बैटिंग की है पिछले साथ मुकाबले में जो एवरेज स्कोर निकल कर आया है और 231 का रहा जिसे फर्स्ट बैटिंग करने वाले टिम चार बार जित चुकी है और जोई करने की कोशिस कीजिएगा अगर आप इहां से इन दोनों ही टिमों का पीछला मुकाबला देखोगे तो वेस्टेंग इमर्जिंग की जो टीम है युएसे खिला अपनों पिछला मैच खेला था हाला कि मैच जो बीजिस ओवर को हुआ था तो कि पारीस कारण जो ओवर वो इन विकेट निकाले थे वहीं अगर आप इहां से विनवर्ज आइसलेंग का पिछला मैच देखोगे तो विनवर्ज आइसलेंग पिछला मैच से टी एंट खिलाप खेला था जहां पस टी एंट ने विनवर्ज आइसलेंग को आज विक्टों से हरा दिया था जीसमें फ्रे हाल अभी तक तो इन दो टीम आपास तो कभी भीडी नहीं है यहां से आते हैं हम आपर चल की इंपोर्टन सेक्षन पर चुकि फाइफ सा प्लियार को लेकर एक और इसे पांच-पांच प्लियार दुनों हुई टेम के दरब से जो लगतार अच्छा करके आए हैं और आपको इ प्लियार दोनों ही टीम के दरब से जो फिलहाल के लिए अच्छा करके आए हैं अगर आप यहां से इन दोनों ही टीम लोगा पॉसिबल 11 देखोगे तो आपको वेस्टन से इमर्जिंग टीम के दरब से मैलिस और जी पॉपे उपनिंग कर दिखाई देने वाले हैं जी पॉ जुलेन हैं, करिया हैं, कोटा हैं। सिलिंजार हैं, ड्रेक्स हैं, हाल्डिंग और एफ नाल्ज़्ण हैं मेरी साबसे यही पॉसिबल एवाली हैं इमर्जिंग टीम के तरब से बाकी अगर आप यहांसे वीनवाज आइसलन के पॉसिबल देखोगे तो वीनवाज आइसलन क कोटी हैं सिलिंग फॉर्ड हैं जो ओल्डान है अतंची हैं और एस लेवीस हैं मेरी साब से यही पॉसिबल रहने वाला है विन्वाज आइस्टान के टीम के तरब से बाकि अगर आप पीस वाले मैश में इस मुआलिक में किसी क्याप्टान वाइस्टान सेलेक्ट करना चाहते वाले हैं तो आप इन्हीं चार मेंस किसी दो कसाह armas को जाहिएगा यह ज्यादातर लोग इन्हीं चार मेंस किसी दो को अपना कैप्टान-वाइस्टान वाइस्टान करने वाले हैं जिसें फीरणड वेंवर्ड आइसेजANS करने के तरफ से के कोटी है वही वेंश्ट इमर्ज सब्सक्राइब करना बिल्कुली मत भूलियेगा सबसे पहले अगर आप यह से विकेटीबर से अक्सन देखोगे तो आप आसे से दो आप्सन एक तो इस्टेवार्ट का है जो कि आपको लगवग 6 नमर खेलतों दिखाई देने वाले हैं विनवाज आइसलेंग टिम पर दरफ से अदूसरा सिल्वा का है जो कि आपको वन डाउन खेलतों दिखाई देंगे इमर्जिंग टिम के तरफ से पिछले मैश में इनको लगवग 5 नमर उतारा गया था क्योंकि फ्रेंज जो ओवर था और 20 ओवर खेला जाना था और जो सिल्वा है उतने हाजिंग करते नहीं है इसलिए इनको जो है 5 नमर पिछले मैश में टिम खेलाई थी लेकिन इस वाले म खेलतों दिखाई देंगे इमर्जिंग टिम के तरफ से मालोनी है जो कि ओपनिंग करेंगे विनवर आइस जाने टिम के तरफ से अगर आप यहांसे एड़ोट के सांच जाना चाहता आप बिलकुल इनके सांच जा सकते हैं यह आप चार नमर पर खेलतों दिखाई देंगे विन्वाज आईसेंग टीम के तरब से आर्केटो आप वो लबग 5 नवर खेल दो दिखाई देंगे इमर्जिंग टीम के तरब से बाकी फ्रेंट नीचे से तो आप पस बुतने से पिक नहीं है बाकी आप की मर्जिय कि आप मेलियस और जुलियन तो ट्राइ करना चाहते हैं लेकिन यहाँ पर जो बैटिंग और बैट्समेन को तरब नहीं मिलता पिज के अनुसार आप जो एमेलियस और जुलियन को भी ग्रैंड लिग से दूरी रहे तो बहतर रहेगा इनको आप ना ही तो इसमाल लिवन ट्राइ कीज़ेगा और ना ही इस ग्रैंड लिग के टीम में बाकी आल रॉंडर सेक्शन से मनने चाला रॉंडर रॉपी किया हुआ जिसमें होड़ गे हैं जोकि वन डाउन आएंगे साथ ही अपने कोटे का पूरे पूरे दस वर आपको बॉलिंग कर भी देदेंगे आज के लीस वाले मैच के रहने वाले के अपटान के लिए अगर आप इसमाल लिग खेलते हैं या ग्रैंड भी खेलते हैं तो आप इनने के साथ क्याप्टान जाएएगा तो बहतर रहेगा बाकी सिल्ट चैर आपको बैट और वाल दुनों के साथ अच्छा करते हो दिखाई देने वाले हैं यह आपको लपक छैन नमबर पर खेलते हो दिखाई देंगे वेस्टेंजिच इमर्जिंग टीम के तरब से वही फैनेट से कोटे भी आपको डाउन डियार दर हाज़िटिंग करते हो यह आएगे विनवाड आईज़ाई टीम में तरब से वही पॉपोई आपको ओपनी कर दिखाई देंगे वेश्टेंदिस इमर्जिंग टीम के तरब से बाकी फ्रेंट से इनको टीम चाहे ही तो एक से तीन ओपर बॉलिंग करना को भी मिल जाता है अगर आप यहाँ किसी और को पिक करना चाहते हैं आपस दो ओपसन एक तो क्याप्टन करिया है और दूसर यहाँ से अतनजे हैं आप चाहें तो इनके साथ जा सकती दोनों भी काफी अच्छे अल्राउंडर है आप इनको सेलेट करना चाहते बिलकुल इनके साथ जा सकते हैं बाकी अगर आप इनको इनको यादराम को पिक करना चाहते हैं यह आपको लपक चार से पांच नबर अपको खेल दुखाई देगा विनवाज आइसलिंग टीम में अब साथ ही अपने कोटे का चार से पांच ओवर आपको बॉलिंग करकर भी देगा अगर आप इनके साथ जाना चाहते हैं तो आप इनके साथ भी जा सकते हैं बॉलिंग सेक्षन से मैंने तीन बॉलरों को पिक किया हुए फ्रेंट जीसमें सिलिंग फॉर्ट है जो कि बैट और वल दोनों के साथ आपको अच्छा करके देने वाले हैं ड्रेक्स हैं यहां से लेवी करके साथ सकते हैं और यहां से आप इसले मैंस के तीन बिक ही निकाले थी आप चाहें तो इनको इस माली में ट्राइ कर सकते हैं अगर आप हमारा फाइनल टीम देखोगे तो हमारा फाइनल टीम है जिसमें सिल्वा है मालोनी है डीशमीद है ग्रेवस है कोटे है होडगे है जीपोपो है सिलिंग फॉर्ड है ड्रेक्स है और यहां से हाड़ी है वहीं अगर आप कोई भी चेंजेस होता है इस टीम को लेकर या कोई नूज आता है दोनों टीमों के तरब से तो हम आपको अपने टेलीगरा पर सेयर करते रहते हैं अगर आपने अभी देखमा टेलीगरा चैनल जोईन नहीं किया है जिसका लिंक आपने आपको लिचे प्रवाइट करा राकर आप चाहें तो जोईन कर सकते हैं अगर आपको अच्छा लगा हुआ तो लाइक कर जीगा, सेयर कर दीजीगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्काइब करने बिल्कुली मत भूल लिएगा बाकी हैं बासे क्याप्टन वाइस क्याप्टन, आपको टॉस के बाद टेलीगराम पर पोस्ट कर देंगे कि हमकी इसक्याप्टन, वाइसक्याप्टन के साथ जाने वाले हैं चल्ली फेंड्स मिलते नेक्स्ट ड्रुम अटिम के साथ में